वेलकम फ्रेंट्स वेलकम टु किजन ओफ जोंत्रिमा मैं हूं जोंत्रिमा और आज की हमारी रेसिपी है पंचाबी स्टाइल मतन मसाला करीजी है बहुत ही ऑथेंटिक पंचाबी टेस्ट है इसमें आप चाहे तो इसे घर में कभी भी बना सकते हैं इस तरीके से उसके लिए इस वीडियो को पूरा देखिए शुरुआत से अंग तक तो अगर आप ये वीडियो और चैनल पहली बार देख रहे हैं तो इसके नीचे जो सब्स्रिप्शन बॉक्स है उसको क्लिक कीजिए और उसके पास जो बेल आइकन है उसको भी ताके आपको मेरे चैनल की हर इसके नोटिफिकेशन मिलते रहें तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने 1 kg मतन लिया हुआ है वो विध बोन है इसको अच्छे से धोके हमने रख दिया है अब चलिए इसके मैरीनेशन की तरफ चलते है तो स्टार्ट करते हैं इसका मैरीनेशन सबसे पहले यहाँ प बहुत ही इंपोर्टन्ट है इसके अंदर इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है इसमें उसके साथ यहाँ पे एक टेबिल स्पून हमने जीरे का पाउडर डाला है जीरे को हमने पहले से ड्राइ रोस्ट करके रखा हुआ था और उसी के उपर एक टेबिल स्पून धनिये का पाउडर डाला है धनिया पाउडर को अच्छे से हमने मिक्सर में प्लेंट कर लिया था पहले से तो यहाँ पे हम डाल रहे है एक टेबिल स्पून कश्मीरी रेड चिली पाउडर ताकि इसके अंदर कलर अच्छा आए और तीखापन मॉडरेट आए तो उसी के साथ यहाँ पे हम डाल रहे हैं दही दही यहाँ पे मैंने 1500 ग्राम डाला है उसको अच्छे से हमने पहले विस्ट कर लिया है ताकि इसके अंदर कोई भी लंस्ता रह जाए और उसके पाद इसको हमने मैरिनेशन में डाल दिया है अभी अपने हाथों की मदद से हम इसको अच्छे से मिक इस होता है तो अभी हम इस मैरिनेशन को मिनीमम 30 मिनिट तक रख देंगे अब चाहे तो इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने 6-7 मीडियम साइज के प्यास को बहुत ही पतला-पतला बारी काट के रख लिया है और उसको मैं हातों से अच् पैन लिया हुआ है ताके हमारा जो मतन है इसमें बहुत ही अच्छे से कोख हो जाए अभी इसके अंदर हम डाल रहे हैं 4 टेबल स्पून वाइट आप चाहे तो पूरा यह प्रोसेस घी में बना सकते हैं यहाँ पे मैंने उसके उपर डाल दिया है दाट चीनी के 6 बड़े- दस यहाँ पे मैंने लॉंग डाल दिये है यानि कि पूरा जो गरम मसाला है उनको हम तेल में रोस्ट कर रहे हैं और उसी के साथ साथ एक टेबल स्पून हमने यहाँ पे काली मिर्च के जो दाने है वो डाल दिये है अभी दो हम यहाँ पे डाल रहे है लाल जो मिर्च है ती चीजों के उपर हम जो हमारा प्यास जो बारी कट के रखा हुआ था उनको और भी हातों से क्रश करते हुए पूरा जो प्यास है हम इस ग्रेवी में डाल देंगे तो अगर आप कोई भी काडी ग्रेवी बना रहे हैं उसमें प्यास का एक बहुत ही इंपोर्टेंट रोल होता ह प्यास जो है वो हर तरफ से बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना होता है अभी इनको हम पांच मिनिट तक बहुत ही अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे यह ऐसे भूनते जाएंगे आप देख सकते हैं इसका कलर जब ऐसे पिंकिश आ जाए और इसका जो वॉल्यूम है बहुत जादा कम हो जाए उसके उपर हम यहां पे एक स्लाइस किये हुए टमाटर को डाल देंगे अभी इन सभी चीजों को हम तीन मिनिट तक मीडियम फ्लेम पे और भी भूनेंगे ऐसे थीरे थीरे करके आप देख सकते हैं करी रेडी हो चुकी है मसाला जो है वो रेडी ह ठीक पेस्ट जो है वो बनके डडी है अभी पैन के अंदर यहां पे हम तीन टेबल स्पून ओल देंगे और तो टेबल स्पून यहां पे हम डालेंगे डेसी घी के जिहां घी के बिना जो पंजाबी स्टाइल मतन करी है वो अधूरी है तो अगर आप तेल को जादा रखना है तो घी थोड़ा सा तो जरूर डाले और इसके ऊपर यहां पे मैं जिनर गार्लिक का पेस्ट यानि के अध्रक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूं चाट टेबल स्पून अभी इन सभी चीजों को हमने डालने के बात इसको तीन मिर्ट तक मीडियम फ्लेम पे यानि के भून लीजिए ताकि जो मसाला है देखिए आप देख सकते हैं यह अच्छे से भून चुका है तेल भी अलग हो चुका है मसाले से अभी हमारा जो अल्रेडी प्रिपेर्ड मसाला है पेस्ट है जो हमने ब्लेंडर चार में रखा था उसको भी इसके अंदर डाल देंगे और बहुत ही अच्छी तरीके से अब देख सकते हैं इसको हम धीरे धीरे करके पूरा जो मतन है हम इस क्रेवी के अंदर डालेंगे और एक कर्ची की मदद से धीरे-धीरे करके इस मसाले के साथ पूरा जो हमारा मैरिनेटिट मतन है इनको हम अच्छी तरीके से भूनेंगे इसक जो मसाला है और जो मटन है वो जल सकता है मीडियम फ्लेम पे ही आप इसे धीमे तरीके से करी कोई भी करी रेसिपी की टेस्ट डिपेंड करती है उसके भूनने की प्रोसेस के उपर तो इसको आप ज़रूर 5-7 मिनिट तक मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से भूनते रहें आप देख सकते हैं मटन का कलर भी भूनते भूनते थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और यह बहुत ही इंपॉर्टन एक प्रोसेस है इसको आप स्किप नहीं कर सकते हैं अगर आप अभी पानी डाल देते हैं तो इसका जो टेस्ट है वो खराब हो जाएगा और इसको हम धीमे आज अच्छे से भूंग चुका है हमारा अभी हम इसके अंदर पानी डालेंगे जो पानी हम डालने वाले हैं उसको हमने अच्छे से थोड़ा सा गरम कर लिया था यहाँ पे मैं 600 ml पानी इसके अंदर डाल रही हूँ ताके मतन जो है वो पूरा इस पानी के अंदर आ जाए इस State बहुतर सकते हैं अभी हमें सभी चीजों को हमें अच्छे से मिला देना है और पानी आप सब गरम ही डाले यह ङ SIMPेरश़ को नॉर्मल टेम्परिचिर में MP अब आले अभी मनें जो एक रही हो हैं इसको हमें ठग के ढृक मिनिक तक इसे पहले एक धीमी आज पे पकने दीजिए ताके जो कच्छा फ्लेवर है वो पूरी तरीके से निकल जाए और गिरेवी देखिए 15 मिनिट हो चुके हैं और ये बहुत ही अच्छी खुश्पु इसके अंदर से आने लगी है आप देख सकते हैं मटन भी अच्छी तरीके से कुखोना शुरू हो चुका है इसके अंदर बहुत ही अच्छा है इसको धीमे दिमे करके हम थोड़ा सा इसको ऐसे हिला देंगे और उसके बाद इसको फिर से 5 मिनिट के लिए हमें ऐसे ही ढखके थोड़ा सा और पकाना है ताक यहां पर अगर आप साधा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप इसको ऐसे ही बड़े से एक पैन में कीजिए यहां पर मैं एक टेबिल स्पून शाही करम मसाले के एड़ कर रही हूं इसके अंदर रसी के साथ यहां पर राई कसूरी मेथी के जो पत्ते होते हैं उनको हम 30-40 मिनिट तक ऐसे ही ठक के पकाएं अगर आप साधा क्वांटिटी में बना रहे हैं मेरे पास उतना वक्त नहीं है तो मैं इसको प्रेशर कुकर में ट्रांसफर कर रही हूं ताकि यह 15-20 मिनिट में बन जाए तो इसको हमें प्रेशर कुकर में ऐसे पूरे करी के साथ मैंन यानि कि दो जो विसल है प्रेशर कुकर के वो होने तक हमें वेट करना है और इसको ध्यान इस बात का जरूर रखिए कि आप इसको मीडियम फ्लेम पे ही कीजिए क्यूंकि करी थोरी सी थिक है तो नीचे से यह जल सकते हैं इसलिए इसको लो टु मीडियम फ्लेम पे दो अराम से लगाने के पाथ हमारी आप देख सकते हैं जो करी है वो एक्तम से बनके तयार हो जाएगी यानि कि यही final step है देखते हैं दो सिटी हो चुकी है पाँच मिनिट पाद अब देखिये मैंने लिद को open किया है और ऐसे हमारी जो करी है वो एक तम बन के रेडी हो चुकी है अगर आपको जब अगर आप प्रिश्र को कर में बना रहे हैं या फिर अगर पैन में भी इसको 30-40 मिनिट तक बना रहे हैं पानी अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा डालिए तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और साथ ही साथ अगर आप में अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ये चैनल फिर मिलते ह नहीं एक नहीं रेसिपी के साथ थैंक यू सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो इसको आप जरूर एंजय कीजिए